हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। हम पिछले वीडियो में शिक्षा मनोविज्ञान के टॉपिक फर्स्ट के क्वेश्चन सोल्व कर रहे थे। आज इसका PART-2 अपलोड किया है मैंने, जिसमें आप इसके क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा और सॉल्व कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप जाके वहाँ जाके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। और इस वीडियो में मैं ये भी बता दूंगा कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं उसे। आप लोगों ने कहा था डाउनलोड नहीं हो रहे हैं, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ने डाउनलोड किए हैं वहाँ से, तो मैं आपको बता दूंगा कि आपको कैसे डाउनलोड करने हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहले अपन क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान ने शिक्षा को बना दिया है पाठ्यचर्या केंद्रित, शिक्षक केंद्रित, बाल केंद्रित या फिर विषय केंद्रित। तो आप सभी जानते हैं मनोविज्ञान ने शिक्षा को कैसा बनाया है, बाल केंद्रित। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक की मदद किस प्रकार करता है? बाल विकास का ज्ञान प्राप्त करने में, बाल स्वभाव तथा व्यवहार जानने में, बच्चों के चरित्र निर्माण में या फिर उपरोक्त सभी के लिए। तो शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक की उपरोक्त सभी प्रकार से मदद करता है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान है, ये क्वेश्चन दो बार आया हुआ है, 1st grade जी उसमें हिंदी में भी आया था और भौतिक विज्ञान 2014 में भी आया था। तो आप याद रखिएगा, ये रिपीट होते हैं क्वेश्चन, तो ध्यान से इन्हें पढ़िएगा, याद कीजिएगा। तो शिक्षा मनोविज्ञान क्या है? अनुप्रयुक्त विज्ञान है। स्टार्टिंग में अपन ने सोल्व किया था, पहला ही क्वेश्चन यही था। शिक्षा मनोविज्ञान है अनुप्रयुक्त विज्ञान। अगला क्वेश्चन आपके लिए आता है, शिक्षा मनोविज्ञान किससे संबंधित है? अधिगमकर्ता से, अधिगम प्रक्रिया से, अधिगम स्थितियों से या फिर उपरोक्त सभी। ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है, इसमें आएगा उपरोक्त सभी। याद रखना क्वेश्चन रिपीट होते हैं जो पिछले एग्जाम में आए हुए हैं, तो इनको ध्यान से पढ़िएगा। फिर अगला क्वेश्चन आपके लिए आता है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की वस्तुनिष्ठ विधि नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की वस्तुनिष्ठ विधि नहीं है? प्रयोगात्मक विधि, उपचारात्मक विधि, आत्मनिरीक्षण विधि या फिर निरीक्षण विधि। तो शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की वस्तुनिष्ठ विधियां हैं प्रयोगात्मक विधि, उपचारात्मक विधि और निरीक्षण विधि, जबकि आत्मनिरीक्षण विधि वस्तुनिष्ठ विधि नहीं है। अगला क्वेश्चन आपके लिए है, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को सबसे उपयुक्त रूप में प्रदर्शित करता है? निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य मनोविज्ञान की प्रकृति को सबसे उपयुक्त रूप में प्रदर्शित करता है? पहला ऑप्शन है धनात्मक विज्ञान, नियामक विज्ञान, व्यवहारगत विज्ञान। अब आपको इसमें सेलेक्ट करना है कौन से कथन सही हैं कि जो शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को सबसे उपयुक्त रूप में शो करते हैं। ए और बी, बी और सी, ए और सी और केवल सी। तो शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को सबसे उपयुक्त रूप में प्रदर्शित करने वालों में है धनात्मक विज्ञान है शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति और व्यवहारगत विज्ञान है, जबकि नियामक विज्ञान नहीं है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन राइट होगा? ए और सी। अगला क्वेश्चन आपके लिए आता है, बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु कौन है? बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु नाम से स्पष्ट है, बालक हैं। ये यूपी टेट में आया है लेवल फर्स्ट में 2014 में। तो बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु है बालक। अगला क्वेश्चन आपके लिए आता है, एक शिक्षक को कक्षा में कार्य करना चाहिए किस प्रकार का? प्रगतिशील भूमिका में, प्रभुत्ववादी भूमिका में, प्रजातांत्रिक भूमिका में या फिर प्रभावशाली भूमिका में। तो आप समझ गए होंगे एक शिक्षक को कक्षा में प्रजातांत्रिक भूमिका में कार्य करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान अध्ययन करता है किसका? आत्मा का धार्मिक परिस्थितियों में, मानव व्यवहार का शैक्षिक परिस्थितियों में, चैतन्यता का असीमित परिस्थितियों में या मस्तिष्क का बौद्धिक परिस्थितियों में। तो आपको पता है शिक्षा मनोविज्ञान किसका अध्ययन करता है? मानव व्यवहार का शैक्षिक परिस्थितियों में अध्ययन करता है। अगला क्वेश्चन है, प्रभावशाली शिक्षक बनने के लिए आवश्यक है कि क्या किया जाए? प्रभावशाली शिक्षक बनने के लिए वह अपने विषय को अच्छी प्रकार जानता है, वह अपने विद्यार्थियों से अधिक अधिकतम संभव अंतःक्रियाएं करता है, उसे शिक्षण विधियों का पूरा ज्ञान हो या उपरोक्त सभी। तो प्रभावशाली शिक्षक बनने के लिए निम्न में से कौन सी विशेषताएं होनी चाहिए? ये उपरोक्त सभी विशेषताएं उसमें होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन आपके लिए आता है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के तीन प्रमुख अंग होते हैं, वो कौन कौन से हैं? शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के तीन प्रमुख अंग कौन कौन से हैं? उद्देश्य, शिक्षण और मूल्यांकन, विद्यालय समुदाय और सरकार, शिक्षण प्रक्रिया, मूल्यांकन और पाठ्यक्रम, या फिर उद्देश्य, अध्यापन, अधिगम परिस्थितियां और मूल्यांकन। तो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के तीन प्रमुख अंग होते हैं, उद्देश्य, अधिगम परिस्थितियां और मूल्यांकन। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है, ये कथन किसका है? मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है, ये कह, किसका कहना है? आपके ऑप्शन है वुडवर्थ का, जेम्स ड्रेवर का, वाटसन का या स्किनर का। तो मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान ये कहना था वाटसन का। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है, यह कथन किसका है? देखिए सेम आया, इसमें भी व्यवहार आया था, लेकिन इसमें व्यवहार और अनुभव दोनों आया है। तो मनोविज्ञान को व्यवहार और अनुभव का विज्ञान कहने वाले मनोवैज्ञानिक कौन है? स्किनर हैं। स्किनर ने मनोविज्ञान को व्यवहार और अनुभव का विज्ञान कहा था। अगला क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन बार बार आता ही रहता है, आपको पता है कि मनोविज्ञान ने सर्वप्रथम आत्मा को खोया, फिर मन और मस्तिष्क को खोया, इसके बाद चेतनशीलता को खोया और अभी यह व्यवहार का अध्ययन बना हुआ है। ये किसका कहना है आप सभी जानते हो, अभी हाल ही में क्वेश्चन आया था 2nd grade में, तो ये कहना है वुडवर्थ का। ये 3rd grade में भी आया है 2012 में। तो ध्यान से पढ़ेगा ये क्वेश्चन, एग्जाम में रिपीट होते हैं ये क्वेश्चन, आपको बार बार बोल रहा हूँ मैं। अगला क्वेश्चन आता है, Psychology शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है?
ये आप सभी जानते हो लैटिन भाषा से हुई है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा मनोविज्ञान का निहितार्थ एक अध्यापक के लिए सहायक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा मनोविज्ञान का निहितार्थ अर्थात तत्व एक अध्यापक के लिए सहायक नहीं है? अधिगमकर्ता ये विकासात्मक विशेषताओं को समझने में, हाँ ये सही है, ये अध्यापक के लिए आवश्यक है, सहायक है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं को पहचानने में आवश्यक है, बिल्कुल सही सही है। कक्षा की समूह गतिशीलता को जानने में आवश्यक है, ये भी सही है। जबकि शिक्षा मनोविज्ञान का निहितार्थ ये अधिगम की अभिक्षमता बढ़ाने में सहायक नहीं है, उसे खुद ही सीखना पड़ेगा, खुद ही प्रयत्न करना पड़ेगा। इसलिए शिक्षा मनोविज्ञान का निहितार्थ जो कि अध्यापक के लिए सहायक नहीं है वो ये है अधिगम की अभिक्षमता बढ़ाने में। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य केंद्र बिंदु कौन होता है? शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य केंद्र बिंदु कौन होता है? इसकी लैंग्वेज बदली हुई है, बाकी सभी सेम है। अध्यापक एक अनुदेशक के रूप में, अधिगमकर्ता एक व्यक्ति के रूप में, शिक्षण विधि एक व्यूह रचना के रूप में, या फिर परिस्थिति एक वातावरण के रूप में। तो शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य केंद्र बिंदु कौन होता है? बालक। और इसमें बालक को क्या कहा गया है? अधिगमकर्ता एक व्यक्ति के रूप में। तो दूसरा ऑप्शन इसमें राइट है। शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य केंद्र बिंदु होता है अधिगमकर्ता एक व्यक्ति के रूप में। अगला क्वेश्चन आपके लिए है, निम्नलिखित में से किसमें शिक्षा मनोविज्ञान उपयोगी नहीं है? ये क्वेश्चन आप ध्यान से पढ़िया करें एग्जाम में। यह पूछ रहा है निम्नलिखित में से किसमें शिक्षा मनोविज्ञान उपयोगी नहीं है। अपने बहुत से क्वेश्चन होते हैं जो ऐसे गलत हो जाते हैं, नहीं लिखा हुआ है लेकिन अपन है समझ जाते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है किसमें शिक्षा मनोविज्ञान उपयोगी नहीं है। पशुओं पर प्रयोग करने में, बालकों में मानसिक अस्वस्थता में, शिक्षण विधियों के चयन में या छात्रों को अभिप्रेरित करने में। तो शिक्षा मनोविज्ञान किसमें उपयोगी नहीं है? पशुओं पर प्रयोग करने में। अगला क्वेश्चन आपके लिए आता है, अध्यापक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान महत्वपूर्ण है क्योंकि उसको शिक्षा मनोविज्ञान में निहित सिद्धांतों को अपने शिक्षण कार्य में प्रयोग करना होता है। वह कक्षा कक्ष में शिक्षण करते समय अधिगमकर्ताओं के बीच व्यक्तिगत विभिन्नता का कोई विचार नहीं करता है। शिक्षण व्यवसाय में मानवीय विकास के नियमों का कोई स्थान नहीं है। उसके शिक्षण व्यवसाय का अधिगम प्रक्रिया से कोई संबंध नहीं है। ये क्या पूछ रहा था? अध्यापक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान महत्वपूर्ण है क्योंकि उसको शिक्षा मनोविज्ञान में निहित सिद्धांतों को अपने शिक्षण कार्य में प्रयोग करना होता है। अगला क्वेश्चन आपके लिए है, कक्षा कक्ष परिस्थिति में श्रव्य दृश्य सहायक सामग्रियां प्रयोग में लेते समय शिक्षण का निम्नलिखित में से कौन सा सूत्र सम्मिलित होता है? जब कक्षा कक्ष में श्रव्य दृश्य सहायक सामग्रियों को अपन प्रयोग में लेते हैं तो उस समय शिक्षण का कौन सा सूत्र शामिल होता है?
सरल से जटिल की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, करके सीखने की ओर या विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। तो कक्षा कक्ष में शिक्षण सहायक सामग्रियों के प्रयोग के समय मूर्त से अमूर्त शिक्षण सूत्र शामिल होता है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के अंतर्गत कौन सा क्षेत्र नहीं आता है? प्रायोगिक मनोविज्ञान, व्यक्तिक मनोविज्ञान, असामान्य मनोविज्ञान या फिर औद्योगिक मनोविज्ञान। अपने मनोविज्ञान के क्षेत्र पढ़े थे तो उसमें से इनमें से कौन सा मनोविज्ञान का क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है? तो इसमें आएगा व्यक्तिक मनोविज्ञान, मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा क्षेत्र मनोविज्ञान के अंतर्गत नहीं आता है? फिर से दूसरा क्वेश्चन, औद्योगिक मनोविज्ञान, राजनीतिक मनोविज्ञान, विकृत मनोविज्ञान या फिर असामान्य मनोविज्ञान। तो मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आने वाला कौन सा क्षेत्र है? मनोविज्ञान है। राजनीतिक मनोविज्ञान मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है, ये कथन किसका है? वापस रिपीट हुआ देखो, थर्ड ग्रेड मैथ्स एग्जाम में, सेकंड ग्रेड मैथ्स एग्जाम में 2010 में। तो मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है, किसने कहा था? वाटसन ने कहा था। ये पहले रिपीट हुआ था थर्ड ग्रेड एग्जाम 2012 में, पहले आया था सेकंड ग्रेड मैथ्स एग्जाम 2010 में। तो आप ध्यान से पढ़िएगा, मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान ये कथन किसका है? वाटसन का। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान किसके लिए जरूरी है? छात्र के लिए, अभिभावक के लिए, सभी के लिए या फिर शिक्षक के लिए। तो शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान शिक्षक के लिए जरूरी है, याद रखिएगा। इसमें पहला ऑप्शन सही माना था Rpsc ने, थर्ड ग्रेड टीचर 2013 में आया था, शिक्षा मनोविज्ञान जरूरी है शिक्षक के लिए। अगला है, मनोविज्ञान क्या है? आत्मा का विज्ञान, मस्तिष्क का विज्ञान, चेतना का विज्ञान या व्यवहार का विज्ञान। तो मनोविज्ञान क्या है? व्यवहार का विज्ञान है अभी वर्तमान में। फिर आता है, निम्नलिखित में से कौन सा मनोविज्ञान के अंतर्गत नहीं आता है? असामान्य मनोविज्ञान, औद्योगिक मनोविज्ञान, आर्थिक मनोविज्ञान या फिर पशु मनोविज्ञान। तो मनोविज्ञान के अंतर्गत कौन सा नहीं आता है? आर्थिक मनोविज्ञान नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, प्रभावशाली शिक्षक बनने के लिए क्या आवश्यक है? वह अपने विषय को अच्छी प्रकार जानता हो, ये वापस रिपीट हुआ, याद रखिएगा, अभी अपने सोल्व किया था इसको। अपने विद्यार्थियों से अधिकतम संभव अंतःक्रियाएं करता हो, उसे शिक्षण अधिगम क्रियाओं का पूरा ज्ञान हो और उपरोक्त सभी। तो इसमें कौन सा आएगा? उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति है? कौन सी शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति है? कला, विज्ञान, विद्यात्मक विज्ञान या फिर इनमें से कोई नहीं। तो निम्नलिखित में से शिक्षा मनोविज्ञान की जो प्रकृति है वो क्या है? विज्ञान की है। दूसरा ऑप्शन इसमें राइट है, विज्ञान।
अगला क्वेश्चन आपके लिए है, निम्नलिखित में से शिक्षण का मुख्य उद्देश्य नहीं है। निम्न में से शिक्षण का मुख्य उद्देश्य नहीं है विद्यार्थियों में जागरूकता उत्पन्न करना, ज्ञान का निर्माण करना, विद्यार्थियों को समझना या फिर विद्यार्थियों को विभिन्न प्रयत्नों को समझने योग्य बनाना। तो ये पूछ रहा है शिक्षण का मुख्य उद्देश्य नहीं है, वो है विद्यार्थियों को समझना, ये शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। अगला क्वेश्चन आता है आपके लिए, शिक्षा मनोविज्ञान अध्ययन करता है मानव व्यवहार का शैक्षिक परिस्थितियों में, मानव व्यवहार का वैज्ञानिक तरीके से, सकारात्मक रूप में या फिर उपरोक्त सभी से। तो इसमें आएगा शिक्षा मनोविज्ञान उपरोक्त सभी प्रकार से अध्ययन करता है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान के मुख्य तत्व कौन-कौन से हैं? शिक्षार्थी, सीखने की प्रक्रिया, अध्यापक या फिर इनमें से सभी। तो शिक्षा मनोविज्ञान के जो मुख्य तत्व हैं वो है शिक्षक, शिक्षार्थी और अधिगम, जिसे सीखने की प्रक्रिया कहा जाता है। इसमें आएगा उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम मनोविज्ञान को किस विषय का अध्ययन करने वाले विषय के रूप में परिभाषित किया गया था? सर्वप्रथम मनोविज्ञान को किस विषय का अध्ययन करने वाले विषय के रूप में परिभाषित किया गया था? तो इसमें आएगा, आप सभी जानते हैं, सबसे पहले आत्मा का विज्ञान आया था। अगला क्वेश्चन है, शिक्षकों को निम्नलिखित में से शिक्षण विधियों को अभ्यास में लाना चाहिए। कौन किस प्रकार की शिक्षण विधियों को अभ्यास में लाना चाहिए? भाषण विधि, वर्णनात्मक विधि, अंतःक्रियात्मक विधियां या फिर कोई नहीं। तो आप सभी जानते हैं शिक्षकों को अंतःक्रियात्मक शिक्षण विधियों को अभ्यास में लाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। किस प्रकार का शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए? विद्यार्थियों को व्यावहारिक जीवन के लिए तैयार करने के लिए, विद्यार्थियों का सर्वांगीण विकास करने के लिए, अधिगम प्रक्रिया को पूर्ण बनाने के लिए या फिर उपरोक्त सभी। तो शिक्षा का उद्देश्य जो है वो उपरोक्त सभी होने चाहिए। अगला आता है, शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए? ज्ञान निर्माण का सरलीकरण करना, पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप का प्रयोग करना, बालकों के प्रति प्रेम और सहानुभूति अपनाना या फिर उपरोक्त सभी। तो शिक्षक की भूमिका उपरोक्त सभी प्रकार से होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान का संकुचित अर्थ क्या है? सिमटा हुआ थोड़ा सा संकुचित अर्थ क्या है? मन का विज्ञान। तो इसमें क्या आएगा? संकुचित अर्थ में मनोविज्ञान का संकुचित अर्थ है मन का विज्ञान। याद रखिएगा, मनोविज्ञान का संकुचित अर्थ है मन का विज्ञान, व्यवहार का विज्ञान नहीं होगा, संकुचित अर्थ में आएगा मन का विज्ञान। फिर आएगा शिक्षा मनोविज्ञान क्या है? इसमें आएगा आपके व्यावहारिक विज्ञान। यह पूछ रहा था मनोविज्ञान का संकुचित अर्थ है मन का विज्ञान, जबकि शिक्षा मनोविज्ञान है व्यावहारिक विज्ञान। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। यह आया हुआ है पीटीआई 2nd grade exam 2012 में। शिक्षा मनोविज्ञान हमको शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने के तरीकों के बारे में नहीं बताता है। इसमें डायरेक्ट आपको पता चल गया है गलत बोल रहा है, नहीं इसमें आ रहा है, तो यही ऑप्शन सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है?
शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र एक अध्यापक के लिए उसकी अध्ययन की आवश्यकता को स्पष्ट करता है। शिक्षा मनोविज्ञान अपनी अध्ययन की विधियों में एक विज्ञान है। शिक्षा मनोविज्ञान अधिगम के सिद्धांत और नियम स्थापित करता है। शिक्षा मनोविज्ञान भौतिक शास्त्र या गणित की तरह एक शुद्ध विज्ञान है। तो इसमें कौन सा कथन सही नहीं है? ये चौथा ऑप्शन इसमें सही नहीं है कि शिक्षा मनोविज्ञान भौतिक शास्त्र या गणित की तरह एक शुद्ध विज्ञान है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापक की मदद करता है जब वह अध्यापक को अधिगम के नियमों तथा प्रक्रियाओं के प्रति एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण प्रदान करता है, शैक्षणिक परिस्थितियां प्रदान करता है, वैज्ञानिक तरीके से देखता है या फिर उपरोक्त सभी। तो शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापक की मदद उपरोक्त सभी प्रकार से करता है। मनोविज्ञान का नवीनतम अर्थ क्या है? यह आप देखते ही समझ जाओगे, अभी नवीनतम अर्थ है इसका व्यवहार का विज्ञान। फिर आता है मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है, ये किसने कहा है? मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है, ये कहना है वाटसन का। वाटसन ने कहा है मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है। फिर आता है मनोविज्ञान व्यवहार व अनुभव का विज्ञान है। फिर रिपीट हुई ये परिभाषा, व्यवहार का विज्ञान तो है वाटसन का कहना, और व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है ये किसका कहना है? अभी बताया था आपको, स्किनर का। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान का अनुप्रयोग किस पर आधारित है? आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान का अनुप्रयोग किस पर आधारित है? धर्म पर, विद्यालय प्रबंधन पर, वर्ग पर या फिर व्यक्तिगत विभिन्नताओं पर। तो आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान का अनुप्रयोग व्यक्तिगत विभिन्नताओं पर आधारित है। अध्यापक और मनोविज्ञान का क्या संबंध है? मनोविज्ञान अध्यापक को प्रभावी बनाता है, मनोविज्ञान अध्यापक को व्यवस्थित करती है, मनोविज्ञान अध्यापक के ज्ञान में वृद्धि करती है या फिर उपरोक्त सभी। तो अध्यापक और मनोविज्ञान का उपरोक्त सभी में संबंध है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण प्रक्रिया का अंतिम चरण कौन सा है? आप सभी जानते हैं शिक्षण प्रक्रिया का अंतिम चरण होता है मूल्यांकन। अगला क्वेश्चन आता है, शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य केंद्र बिंदु कौन है? ये बार बार रिपीट हो रहा है, इसमें कौन आएगा? शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य केंद्र बालक। शिक्षा मनोविज्ञान सहायक हैं स्वयं को समझने में, बालक को समझने में, मिश्रण विधियों के चयन में या फिर संपूर्ण शैक्षिक प्रक्रिया में। तो शिक्षा मनोविज्ञान किसमें सहायक है? संपूर्ण शैक्षिक प्रक्रिया में। अगला आता है, मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत के जन्मदाता कौन है? फ्रायड। सभी जानते हो फ्रायड मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत के जन्मदाता हैं। जर्मनी के विलियम वुंट किस लिए जाने जाते हैं? पहली मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला खोलने के लिए। आप सभी जानते हैं पहली मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला इन्होंने अठारह सौ उन्यासी में जर्मनी के लिप्जिंग नामक स्थान पर खोली थी विलियम वुंट ने। अगला आता है, पूर्व प्रसूति काल के प्रारंभ से किशोरावस्था तक के अंत तक होने वाले अध्ययन को किसका अध्ययन करता है? पूर्व प्रसूति काल के प्रारंभ से किशोरावस्था के अंत तक होने तक अध्ययन करता है। कौन? कि विकासात्मक मनोविज्ञान, बाल मनोविज्ञान, मानव मनोविज्ञान या फिर दैहिक मनोविज्ञान। तो इसमें आप याद रखिएगा बाल मनोविज्ञान खाली स्थान में आएगा कि बाल मनोविज्ञान पूर्व प्रसूति काल के प्रारंभ से किशोरावस्था के अंत तक होने तक अध्ययन करता है। अगला क्वेश्चन है, बाल मनोविज्ञान का ज्ञान शिक्षक के लिए आवश्यक है क्योंकि छात्रों की पहचान और तुलना करने में सहायक हैं, चहुमुखी विकास के लिए सहायक हैं, बालकों के शैक्षिक और व्यावसायिक मार्गदर्शन प्रदान करने में सहायक हैं या फिर उपरोक्त सभी। तो बाल मनोविज्ञान का ज्ञान शिक्षक के लिए उपरोक्त सभी प्रकार से आवश्यक है। निम्नलिखित में से कौन मन-, मनोवैज्ञानिक नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया हुआ है 2010 2nd grade संस्कृत में। कौन सा मनोवैज्ञानिक नहीं है? जॉन डीवी, वाटसन, हल और स्किनर। तो इसमें आएगा जॉन डीवी मनोवैज्ञानिक नहीं है क्योंकि इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में कोई व्यापक कार्य नहीं किया, लेकिन मनोविज्ञान से संबंधित कोई, इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में तो व्यापक कार्य किया था लेकिन मनोविज्ञान से संबंधित कोई उल्लेखनीय कार्य नहीं किया, इसलिए इन्हें शिक्षा शास्त्री माना जाता है अधिकतर और ना कि मनोविज्ञानी। अगला क्वेश्चन है, बाल मनोविज्ञान का सिद्धांत प्रारंभ के 4-5 वर्षों के अनुभव पर आधारित होता है। इसमें क्या आएगा खाली स्थान में? बाल मनोविज्ञान का मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत प्रारंभ के 4-5 वर्षों के अनुभव पर आधारित होता है। याद रखिएगा 2013 में आया है थर्ड ग्रेड टीचर एग्जाम में। बाल मनोविज्ञान का मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत प्रारंभ के 4-5 वर्षों के अनुभव पर आधारित होता है। अगला क्वेश्चन है, बाल मनोविज्ञान संबंधित है किससे? विकासात्मक अवस्था से, बालक की सामाजिक अंतःक्रिया से, परिपक्वता व आनुवंशिक प्रभाव से या उपरोक्त सभी से। ये क्वेश्चन आया था थर्ड ग्रेड टीचर एग्जाम 2013 में, जिसमें आंसर कौन सा माना था? विकासात्मक अवस्था। बाल मनोविज्ञान संबंधित है विकासात्मक अवस्था से, विकासात्मक अवस्था से संबंधित है बाल मनोविज्ञान। यह आपका आज का पार्ट कंप्लीट हो गया है। इसके बाद अगला पार्ट एक और बचा है जिसमें 50 क्वेश्चन और बचे हैं, वो अपन पढ़ेंगे, अगले वीडियो में सोल्व करेंगे। आपने पढ़ लिए हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसे सोल्व कर सकते हैं या डाउनलोड कर सकते हैं क्वेश्चन। आपको मैं बता रहा हूं इसको कैसे डाउनलोड करने हैं क्वेश्चन।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन वही है, वीडियो का टाइटल जहां शो हो रहा है आप उस पर एक बार क्लिक कीजिए और वो आपका डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा जिसमें आपको लिंक दिख जाएगा, उस पर आप क्लिक कर दीजिए।
जब आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आप इसे यूसी ब्राउज़र या गूगल क्रोम में ओपन कर लीजिएगा। फिर ये उसके बाद आपको एक विंडो पे ले जाएगा जिसमें आपको I am not a robot पे क्लिक करना है।
यहाँ पर इसके बाद आपके राइट का निशान आ जाएगा या फिर कुछ पिक्स आपके सामने शो हो जाएगी, तो आप उसमें जैसे कार की पिक सेलेक्ट कीजिए तो आप उसमें से कार की पिक सेलेक्ट करके क्लिक here to continue पे क्लिक कर दीजिएगा, तो ये आपको नोट्स में ले आएगा। यहाँ पर आपको 10 सेकंड के वेट के बाद आपका लिंक जनरेट हो जाएगा, आप उस पर क्लिक करके आपके नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपके सेकंड पूरे हो गए। फिर इसके बाद ये आपका गेट इन लिंक पे क्लिक कर दीजिएगा। फिर आपकी जो भी आईडी हो, जीमेल आईडी, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। एक एमबी की फाइल है, ये डाउनलोड हो जाएगी, जैसे ये डाउनलोड हो चुकी है। फिर आप यहाँ पर राइट क्लिक करके आप यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो, ये आपकी डाउनलोड हो जाएगी फाइल। उसके बाद आप उसको पढ़ सकते हो। Thank you.